नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं पल्लवी लेके आए हूँ आपके लिए एक नई कहानी। तो शुरू करते हैं हमारे कहानियों का सिलसिला। आज के कहानी का नाम है जीत किसकी। तो अंत में आपको मुझे बताना है कि कौन जीता है। तो चलिए कहानी की तरफ। एक गांव में दो साहूकार रहते थे। एक का नाम था Sohan और दूसरे का Mohan. Sohan नेक और समझदार था। गांव के लोग उसकी बहुत इज्जत करते थे। Mohan से यह बर्दाश्त नहीं होता था। वह स्वयं को Sohan से अधिक समझदार समझता था। एक दिन Mohan अपने घर के पास खेतों में घूम रहा था कि सामने से Sohan को आते देख उसने एक सब्जी अपने गमछे में बांध ली। Sohan, मैं तुमसे एक प्रश्न पूछूं? अगर तुमने सही जवाब दिया तो तुम मेरे घर से जो चाहो ले जा सकते हो। अच्छा, अगर तुम्हारा जवाब गलत हुआ तो मैं तुम्हारे घर से जो चीज दोनों हाथों से उठाऊंगा वह मेरी होगी। बोलो, मंजूर है? मुझे मंजूर है। पूछो, क्या पूछना चाहते हो? बताओ, इस पोटली में कौन सी सब्जी है? यह कैसा प्रश्न है? यह मैं कैसे बता सकता हूँ? तो तुम अपनी हार मानते हो? नहीं, मैं ऐसा तो नहीं कहा। मेरे कहने का मतलब था कि यह प्रश्न ठीक नहीं। तुम कुछ और पूछो। Sohan, या तो तुम मेरे इस प्रश्न का उत्तर दो या फिर हार मान लो। हाँ, तुम तीन बार कोशिश कर सकते हो। हम्म, तो ये ऐसे नहीं मानेगा। यह स्वयं को मुझसे अक्लमंद साबित करने के चक्कर में है। इसमें टमाटर है। नहीं, इसमें टमाटर नहीं है। अरे क्या सोचने लगे, बोलो, हार मानते हो? आलू, प्याज। नहीं, इसमें नींबू है। तुम हार गए, इसलिए कल मैं तुम्हारे घर आऊंगा और मुझे जो चाहिए ले जाऊंगा। ठीक है, मैं चलता हूँ। घर जाकर तुम्हारे स्वागत की तैयारियां करनी है।
उसी शाम Sohan घर का सारा कीमती सामान एक संदूक में बंद करके रख देता है और सुबह होते ही उस संदूक को घर की छत पर रख आता है। तभी वहाँ Mohan भी पहुँच जाता है। उसकी नज़र छत पर रखे संदूक पर जाती है। तुमने वह संदूक छत पर क्यों रखी है? लगता है तुमने सारा कीमती सामान छत पर रख दिया है। ओह, तुमने देख लिया। Mohan Sohan के घर के अंदर गया और सीढ़ी लेकर बाहर आया। तुम कीमती सामान को छोड़कर इस सीढ़ी को ले जाना चाहते हो? तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, Sohan और Mohan की कहानी आपको कैसे लगी? और बताइए, कौन जीता, Sohan जीता या Mohan जीता? तो आपको ये कहानी कैसी लगी ये कमेंट सेक्शन में बताइए। Thanks for watching guys, bye bye.